Bigg Boss Season 15 में हाल ही में वाइल्ड कार्ड के जरिए अभिजीत बिचुकले की शो में एंट्री हुई है, लेकिन शो में आते ही अभिजीत Salman khan की नज़रों में चढ़ गए हैं, क्योंकि उन्होंने Salman khan के सामने ही कह डाला कि Bigg Boss के घर में संस्कार नहीं हैं। वैसे यह कोई पहला मौका नहीं है जब अपनी बयानबाजियों के चलते अभिजीत बिचुकले को मुसीबत का सामना करना पड़ा है। अभिजीत बिचुकले ने Bigg Boss 15 में रश्मि देसाई और देवोलीना भट्टाचार्य के साथ शो में एंट्री ली। वो इससे पहले Bigg Boss Marathi season two का भी हिस्सा रह चुके हैं। उस दौरान उन्हें एक मामले में शो से सीधा जेल ले जाया गया था। दरअसल दो हज़ार पंद्रह के चेक बाउंस केस में पेश न होने के कारण उनके खिलाफ सतारा कोर्ट ने अरेस्ट वारंट जारी किया था, जिसके बाद उन्हें Bigg Boss के सेट से पुलिस गिरफ्तार करने आई थी। ये नज़ारा देखकर शो के सभी सदस्य चौंक गए थे। अभिजीत नगर निगम से लेकर पार्लियामेंट चुनाव भी लड़ चुके हैं। हालांकि वो अभी तक एक भी चुनाव नहीं जीत पाए हैं, लेकिन वो आज भी देश के प्रधानमंत्री बनने का सपना देखते हैं। अभिजीत बिचुकले Bigg Boss मराठी के दौरान भाषा का इस्तेमाल करने को लेकर जबरदस्त सुर्खियों में रह चुके हैं। अभिजीत बिचुकले मजाकिया व्यवहार के चलते सोशल मीडिया पर इंटरटेनर के रूप में मशहूर हो चुके हैं। वहीं अब ये देखना होगा कि Bigg Boss 15 में उन्हें कितना लोग पसंद करते हैं। वहीं अभिजीत ने आते ही देवोलीना से बहस कर डाली थी। यही नहीं, Salman khan के सामने उन्होंने कह दिया था कि वह एक दिन प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं।